Hello, good evening to all and welcome to Testpaperlive Paramedical classes. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और वैकेंसी अपडेट जो कि बेसिल के थ्रू है, लेकिन AIIMS Jhajjar के लिए इसको क्या करवाया जा रहा है, कंडक्ट करवाया जा रहा है। ठीक है, तो ये जो वैकेंसी अपडेट है आपका कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पर है। बेसिल ने जो अपने लिए निकाला है, ये करवाया किसके लिए जा रहा है आपको एक बार पता होना चाहिए। ये AIIMS Jhajjar के लिए करवाया जा रहा है। एक सेकेंड, AIIMS Jhajjar के लिए आपको ये नोटिफिकेशन जो है वो देखने को मिल जाएगा। ठीक है, नोटिफिकेशन नंबर जो है आपका है फोर एट सेवन है अपने पास में। ठीक है, यहाँ पर आपको जो जो पोस्ट देखने को मिलेंगी, एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो आपका ऑफलाइन है, ऑफलाइन मोड आपका एप्लीकेशन है। पोस्ट आप ले आप लोग देख लीजिए कौन कौन सी पोस्ट आपको देखने को मिल जाती है। रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन यहाँ पे देखने को मिलता है, पोस्ट आपकी पांच है यहाँ पर। एजुकेशन क्वालिफिकेशन है आपका बीआरटी होना चाहिए, थ्री ईयर कोर्स जो आपका है किसी भी यूनिवर्सिटी से, साथ में आपका एईआरबी से आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो अप्रूव्ड होना चाहिए, टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको रेडियोथेरेपी डिपार्टमेंट में। ठीक है, या तो ये सब हो। अगर आप डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं, रेडियोथेरेपी डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं, तो भी आपको एईआरबी में रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है। और तीन साल का यहाँ पर आपके थ्री ईयर एक्सपीरियंस मांगा है और यहाँ पर आपके टू ईयर एक्सपीरियंस मांगा है। पे ग्रेड की अगर बात कर ली जाती है तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपको पे ग्रेड देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट जो आपका वैकेंसी है वो है आपका न्यूक्लियर मेडिसिन में। ठीक है, नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे आपको वन देखने को मिलेगा। एजुकेशन अगर देखी जाती है तो आपका बीएससी इन लाइफ साइंस या वन ईयर डिप्लोमा, जो भी आपका न्यूक्लियर मेडिसिन का है या मेडिकल रेडिएशन टेक्नोलॉजी का डिप्लोमा है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आइसोटॉप्स का जो डिप्लोमा है या फिर डी एम आर I T ये आपके पास में है तो आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं न्यूक्लियर मेडिसिन टेक्नोलॉजिस्ट में। पेमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है twenty nine thousand four hundred twenty five rupees. ठीक है, नेक्स्ट जो पोस्ट है वो आपके ड्राइवर की देखने को मिलेगी। नेक्स्ट यहाँ पे एजुकेशन और बाकी चीज़ों की बात कर लेते हैं। फॉर्म का जो मोड है आपको बता दिया गया है। फॉर्म जो है वो आपके ऑफलाइन जो है अपलोड किए जाएंगे, यानी कि आपको क्या करना है, ऑफलाइन उन्होंने जो फॉर्म दिया है उसको फिल करना है और उसको बेसिल भवन में जाकर के, बेसिल भवन C fifty six A seventeen sector sixty two Noida में जाकर के आपको क्या करवाना है, इसको सबमिट करवाना है। ठीक है, जितने भी आप उसमें आपको साफ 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 मेंशन करना है कि आपका फॉर्म नंबर ये है, फॉर्म सॉरी आपका जो पोस्ट नंबर ये है, रजिस्ट्रेशन नंबर ये है, डॉक्यूमेंट्स आपको वहां पर लगाने हैं, आपका एजुकेशन जो भी है प्रोफेशनल और जो भी एजुकेशनल है वो आपका टेंथ सर्टिफिकेट लगाना है, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपके पास है वो आपको अप्लाई करना है, वर्क एक्सपीरियंस आपको अप्लाई करना है।
ठीक है, पैन कार्ड की कॉपी, आधार कार्ड की कॉपी, और अगर आपने कहीं ईएसआईसी कार्ड वगैरह कोई आपका बना हुआ है तो वो आपका अप्लाई करना है। ठीक है, अगर आपको इसमें एक से ज़्यादा से पोस्ट पर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको अलग अलग रजिस्ट्रेशन यहाँ पर करवाना होगा। ठीक है, मेल वगैरह सब आपको वहाँ पर फिल करनी है। नेक्स्ट है आपका कि आपका फीस जो है वो कितना रहेगा जनरल के लिए और ओबीसी, एक्स सर्विसमैन और फीमेल्स के लिए जो फीस है वो आपका है 590। S T S C W और हैंडीकैप्ड के लिए जो फीस है आपका वो है 295। यहाँ पर फीस में वेरिएशंस आपको देखने को मिल जाएंगे। बाकी यहाँ पर जो पॉइंट्स हैं वो यही है कि आपको मेल के थ्रू अगर आपका सिलेक्शन होता है तो वो आप सॉरी आपके एडमिट कार्ड वगैरह जो है वो आपके मेल के थ्रू आपको प्रोवाइड करवाई जाएंगे। नेक्स्ट देखिए आपके पास में फॉर्म जो है वो बताया हुआ है इन्होंने, इस फॉर्म को आपको भरना है। ठीक है, आपकी डेट, आपका फीस, आपकी फ़ोटो अप्लाई करनी है, आपका नेम लिखना है, आपका पोस्ट का नेम लिखना है, किस उसमें अप्लाई कर रहे हैं, साथ में आपका permanent address, correspond address, email, phone number, ये सारी चीज़ें जनरल जो आप लोग अपने फॉर्म में अप्लाई करते हैं वो सब आपको यहाँ पर अप्लाई करनी है। पूरा का पूरा फॉर्म का फॉर्मेट आपको दिया हुआ है, इसको आपको क्या करना है, ऑनलाइन इसको डाउनलोड करना है जो आपके फॉर्म के साथ में अटैच्ड है, इसका कॉपी निकलवाइए, अपने डॉक्यूमेंट्स अटैच कीजिए, टेंथ ट्वेल्थ आपका डिप्लोमा जो भी degree, experience, caste caste certificate और आपका डोमिसाइल वगैरह आपको वहाँ पे अपलोड करना है। इसको रजिस्टर करना, अटैच करके सेल्फ अटेस्ट करना है, सेल्फ अटेस्ट करके उसको भेजना है आपको बेसिल भवन में। ठीक है, ये आपकी जो फॉर्म है वो ऑफलाइन मोड में बुलाए जा रहे हैं और आपका जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है, वैकेंसी जो है वो आपकी क्या है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है। पे ग्रेड आपको यहाँ पर अच्छा देखने को मिल जाएगा। जो भी कैंडिडेट्स एप्लीकेबल हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Thank you so much.